दोस्तों अमेरिके अरब पती जॉट सोरोस के मोधी के खिलाफ दियेगे बयान को लेकर पूरे देश में अल्ला मचा हुआ है। इससे पहले 2019-20 में CAA NRC के वक्त भी सोरोस अंकल ने मोधी को मुसल्मानों का दुश्मन कहा था। और यहां तक बोल दिया था कि वो दुनिया भर से ऐसी नैशनलिस्ट ताकतों को अटाने के लिए एक अरब डॉलर बोले तो आठ हजार करोड रुपे तक खर्च कर देगे। कि हमको कुछ कहने वाले। लोग सवाल पूछ रहे हैं कि क्या ये इत्तिफाक है कि चुनावी साल नजदीक आते ही एक के बाद एक विदेशी संगटन, विदेशी NGO's या विदेशी चैनल भारत में मोधी सरकार को कमजोर करने में लगे हैं। क्या ये सिर्फ इतिफाक है कि पहले मोधी को लेकर BBC की डॉक्यमेंटरी आई, पिर अडानी को लेकर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट और अब सोरोस का मोधी के खिलाब बयान। इतना ही ने कुछ दिन पहले संडे गार्जिन अकबार ने खुलासा किया कि किस तरह मोधी सरकार को गिराने के लिए विदेशी दिल्ली और लंडन में गुपचुप मीटिंग का दौर चला। इस तरह की मीटिंग में भारतियों के अलावा विदेशी लोग भी हैं। इन मीटिंग का मकसद मोधी सरकार के खिलाब नेगेटिव परसेप्शन बनाना, उसे कमजोर करना, उसके बारे में हर बुरी खबर को तूल देना है, मतलब मोधी के नाम पर देश विदेश में शड़ेंतरों के महा अधिवेशन चलते रहे और किसी को कानो कान खबर तक नहीं हुई। आप इसे बोल रहा हूँ मैं, आखिर जिस देश में आपका दूतावास है, आप उसी देश की सरकार को अटाने या कमजोर करने के लिए कोई प्लानिंग कैसे कर सकते हो बे। ये तो ऐसे हो गया जैसे आपके घर में आया महमान, गेस्ट रूम में बैटकर ये प्लानिंग क उसमें कितने इंसानियत के आंसु हैं और कितने मगर मच के, क्योंकि जो सोरोस मोधी सरकार को खेती में लगी गाजर की तरह उकार कर फेक देना चाहते हैं, इनी सोरोस की ओपन सोसाइटी फांडेशन नाम की NGO को मोधी सरकार ने 2016 में अपनी वाच लिस्ट में डाल दिया था सबूत मिलने के बाद सरकार ने इस संस्था को वाच लिस्ट में डाल दिया था, मतलब साफ संकेत दे दिया था कि कायदे में रहोगे तो फायदे में रहोगे, मतलब सरकार की इजाज़त के बिना सोरोस की NGO भारत में किसी भी आदमी या और्गनाइशन से पैसे का लेंदेन नहीं कर सकती थी, इतना ही नहीं, फ्रांस के जिस सिविल सोसाइटी ग्रूप शेरपा संसान ने राफेल डील में गड़बडी के आरोप लगाये थे, उस शेरपा संसान को भी सोरोस की उपन सोसाइटी फाउंडेशन ही फंडिंग करती है, आपको पता होगा कि कैसे शेरप नहीं, बीजेपी का तो यहां तक कहना है कि सोरोस कहने को खुद को नॉन पॉलिटिकल आदमी बताता है, लेकिन क्या ये भी इत्तिफाक है कि उन्हीं के एंजी ओपन सोसाइटी के वाइस प्रेजिडेंट सलील शेटी कॉंगरस से जुड़े हुए हैं, बीजेपी उन्हीं नाच नाच कर पूरे महले को बता रहे कि इससे हमारे देश में दस लाग नौकरियां पैदा होंगी, हमारे यहां डिफेंस एक्सपो लगता है तो रिकॉर्ड तोड देशों के मंतरी उसमें भाग लेते हैं, और बीजेपी का कहना है कि सब के बावजूद सोरोस को भारत ब जोल दिखाई दे रहा है, इस पर लोगों का यही कहना है, कि गली के जगडों में इतना साइड तो एक मा भी अपने बच्चे का नहीं लेती, जितना सोरोस अंकल मा बेटे की पार्टी का साइड ले रहे थे, शायद यही सब वज़े कि रूस जैसे देश में भी उनकी संस् इसलिए आज भारत में लोग इन जैसे फॉरें एंजियोज मीडिया आउसिस की नियत पर शक कर रहे हैं, यहां तक कहा जाता है कि जब भी लोकसभा का सेशन शुरू होता है, या भारत में चुनाओ होने वाले होते हैं, तो विदेशे एंजियोज मीडिया संस्थानों वहा मोधी की तस्वीर चापती है, यही मैगजिन जिन पिंग से सवाल पूछने में ऐसे शर्माती है, जैसे नई नई बहू अपने जेट से चाय पूछने में शर्माती है, बाद में जब भारत सरकार दुनिया के 95 देशों को कोरोना की वैक्सीन देता है, तो वो इसके लिए त भारत की सुप्रीम कोर्ट तक मोधी को बेगुना बता चुकी है, उसे लेकर आज भी अगर आप चाती कूट रहे हो, तो यह पत्रकारी था और चाती दोनों का अपमान है, लोग सवाल पूछते हैं कि अली बाबा के फाउंडर जैकमा 29 बिलियन डॉलर के IPO लॉंच के वक्त जब अचानक गायब कर दिये जाते हैं, तब भी कोई चीन से सवाल नहीं पूछता, BBC जैसे संस्थान तब भी नई बहू की तरह जेट से शर्माते हुए, मूँ में पल्लू लिये, लल्लू बनकर कोने में खड़े रहे, मगर उनके मूँ से एक शब भी नहीं पुटा, बता जैसे ही हैं, लेकिन जैसे ही कोई विदेशी संस्था, विदेशी चैनल, विदेशी सेलिब्रिटी, जिसे न हमारी सोसाइटी की जानकारी है, न यहां के सिस्टम की, वो जैसे ही हमारे बारे में कुछ नेगेटिव बोलता है, तो कुछ लोग मारे खुशी के कुए में पर भरोसा हुआ inferiority complex है या Chinese माल की तरह हमारी संस्थाएं ही भरोसे के लायक नहीं रही वज़े जो भी हो मगर इतना तो जरूर पता है कि अपनी हर चीज के लिए दुनिया को जज बना देना कहीं से जायज नहीं बॉस और एंड में बॉस सबसे बड़ा होता है जंता का इकब अगर कोई आदमी दुखी है उसकी जिन्दगी नर्ख हो चुकी है तो अखबार में छपी कोई जूटी खबर उसे खुश महसूस नहीं करवा सकती और कोई आदमी अगर सुखी है तो किसी आंकर के चिलाने से वो खुद को दुखी मानना शुरू नहीं कर देगा इसमें हम स सिस्टम जरूर है करवा दूँगा क्या समझे फिलाल चलता हूँ जल्दी मिलते हैं आप से यही पर थैंक यू फू वाचिंग जैहिंद